madhya pradesh के विधानसभा चुनाव में कई लोगों ने अतरंगी मन्नतें मांगी और दावे भी किए और चुनाव परिणाम आने के बाद किसी के दावे सफल हुए तो किसी को नुकसान उठाना पड़ा है। ऐसे में इन्हीं दावों के चलते प्रदेश की राजधानी भोपाल में भी गुरुवार को हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला। क्या है वो हाई वोल्टेज ड्रामा, चलिए आपको दिखा देते हैं।
प्रदेश की राजधानी भोपाल में गुरुवार को हाई पॉलिटिकल ड्रामा देखने को मिला, जहां नवनिर्वाचित congress विधायक phool singh baraiya अपना मुंह काला करने के लिए राजभवन के लिए निकले और उन्हें पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh ने रास्ते में ही रोक लिया और काला टीका लगाकर उनका वचन पूरा कराया।
पोस्टल बैलेट्स में 199 सीट congress जीत रही है, 31 सीट बीजेपी जीत रही है और ईवीएम में 163 congress बीजेपी जीत रही है और 66 congress जीत रही है। तो congress ही सरकार तो ईवीएम ने बनाई है।
ईवीएम ने बनाई है ईवीएम, लेकिन आप अपना जो आपने कहा था, बयान दिया, तो उसको लेकर भी आप आगे बढ़ते नजर आ।
जी जी, आगे बढ़ रहा है, बिल्कुल आगे।
मेरी आपसे प्रार्थना है, मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि आपका मुंह पर काला रंग नहीं लगेगा। आपके सत्य वचन और आपके प्रतिबद्धता पर हम आपको बधाई देते हैं।
phool singh baraiya दतिया जिले की भांडेर सीट से विधायक का चुनाव जीते हैं। चुनाव से पहले उन्होंने दावा किया था कि अगर भाजपा की मध्य प्रदेश में 50 सीट भी आती है तो वे अपना मुंह काला करेंगे। ऐसे में जैसे ही बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिली, सोशल मीडिया पर बरैया को अपना वचन निभाने की नसीहत मिलने लग गई।
काला मुंह करने की सियासत से शुरू हुआ ये राजनीतिक ड्रामा ईवीएम पर आकर खत्म हो गया, जहां पर प्रशासन ने phool singh baraiya को रोशनपुरा चौराहे पर ही रोक दिया, तो वहीं congress के नेताओं ने उन्हें काली टिकली लगाकर नजर न लगने की हिदायत दे दी और इसी तरह संघर्ष करने की बात कही। कुल मिलाकर एक बड़ा सवाल है और ईवीएम पर हार के बाद अब congress ठीकरा फोड़ती हुई नजर आ रही है। कैमरामैन नितिन के साथ INH 24/7 के लिए भोपाल।